हेलो फ्रेंड्स, चरका जवा बनाने के लिए चाहिए एक बारीक कटी हुई प्याज, एक बारीक कटा हुआ टमाटर, काली मिर्च, बारीक कटा हुआ आलू, लाल मिर्च, अदरक लहसुन का पेस्ट, हरी मिर्च, गाजर, जवा। ये जवे घर पे बने हुए हैं और सिके हुए हैं। मसाले में जीरा, धनिया, लाल मिर्च, हल्दी पाउडर, नमक। अब कढ़ाई लेंगे, उसमें दो टेबल स्पून ऑयल डालेंगे। गर्म होने के बाद एक स्पून जीरा। जीरा सिक चुका है। अब जो प्याज काटी थी वो डालेंगे। प्याज ब्राउन होने तक सेकेंगे, जैसा कि आप देख रहे हैं। प्याज सिक चुकी है। इसके बाद हरी मिर्च, अदरक लहसुन का पेस्ट, आलू, गाजर, अब इन सबको अच्छे से मिलाएँगे। अब इसमें नमक मिलाएँगे ताकि ये अच्छे से गल जाए। इसको थोड़ी देर चलाएँगे। अब इसमें डालेंगे टमाटर ताकि इसमें भी मसाले अच्छे से मिल जाए। मसालों में डालेंगे लाल सूखी मिर्च, धनिया पाउडर, लाल लाल मिर्च पाउडर, हल्दी पाउडर। जैसा कि पहले अपन ने नमक डाल दिया था, वो मसाला गलाने के लिए डाला था। अब हम थोड़ा सा और डालेंगे स्वाद के लिए और ये काली मिर्च थोड़ा इन्हें मिला लेंगे ताकि थोड़ा सा ये अच्छे से पक जाए। अब ये पक चुका है, इसमें डालेंगे डेढ़ कप पानी। पानी डालने के बाद हाई फ्लेम पर उबाल आने तक रखेंगे। जैसा कि उबाल आ चुका है, उसमें अब जवा मिलाएँगे। थोड़ी देर चलाने के बाद हाई फ्लेम पर इसे ढक के रखेंगे। दो मिनट बाद देखेंगे तो जवा पककर तैयार हो चुके हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं कि जवा किस तरह से पक चुके हैं। लास्ट में थोड़ा सा गरम मसाला और चिली फ्लेक्स ताकि टेस्ट आए। अगर आपको तीखा पसंद है तो आप ये ऊपर से डाल सकते हैं, बाकी ऐसा कोई कंपलसरी नहीं है। सबको अपने टेस्ट अकॉर्डिंग। इसके बाद आप ये सर्व कर सकते हो सॉस के साथ, किसी चटनी के साथ, या अगर आपको ऐसे ही खाना है तो आप ऐसे भी खा सकते हो।